यीशु मसीह के नाम से रोमियो के 11 अध्याय के आखिरी दिन में आपका स्वागत करता हूं। जैसे जैसे हम इस अध्याय में आगे बढ़े, हम एक झलक, हमें एक झलक मिली कि परमेश्वर मानव इतिहास में कैसे काम कर रहे हैं। अब यह आपको विस्तृत जानकारी तो नहीं देता, पर मोटा-मोटा समझ सकते हैं। हमने साथ मिलकर देखा कि परमेश्वर सब कुछ एक योजना के अंतर्गत कर रहे हैं और इस योजना पर आप भरोसा कर सकते हो, क्योंकि वह अपनी योजना को लेकर वफादार है। आपको याद होगा हमने बात की थी गुदे हुए आटे के पहले पेड़े और पेड़ के जड़ की, जो दर्शाता है कि आगे क्या होने वाला है। कोई भी काम की शुरुआत कैसी है, यह संकेत देता है कि उसका अंत क्या होने वाला है। अगर शुरुआत खराब है तो आप अच्छे अंत की अपेक्षा कर ही नहीं सकते, लेकिन जब आपकी शुरुआत अच्छी है, विश्वसनीय है, तो उसका पूरे इतिहास में फल मिलता है। हमने कल अपने अध्ययन में देखा कि परमेश्वर के वरदान और बुलाहट कभी नहीं बदलते। उन आयातों पर हमने बहुत अधिक ध्यान तो नहीं दिया था, पर यह मानव इतिहास में एक और सिद्धांत है। जब परमेश्वर किसी को बुलाता है, उसको बुलावा देता है या फिर कोई उपहार या वरदान देता है, तो उन्हें कभी वापस नहीं लेता और वह अपने लोगों को दिए गए उपहार और बुलावे के आधार पर ही हमेशा काम करना जारी रखता है। और हमने कल यह भी देखा कि परमेश्वर ने सभी को अवज्ञा के लिए बाध्य किया है, ताकि सभी को एहसास हो कि उन्हें एक बचाने वाले की आवश्यकता है, परमेश्वर की दया की आवश्यकता है। अब प्रश्न यह उठता है कि क्या हम ऐसा ही मोटा-मोटा परमेश्वर को इतिहास में काम करते हुए देख सकते हैं? जब आज हम 33 से 36 आयतों को पढ़ेंगे तो हमारे सामने जो सवाल होगा वह है यह है कि हमने जो कुछ भी पिछले 3 सप्ताह में सीखा, 9, 10 और 11 अध्याय में, उसकी तरफ हमारी प्रतिक्रिया क्या होनी चाहिए? परमेश्वर की संप्रभुता की ओर हमारी प्रतिक्रिया क्या होनी चाहिए? क्या रवैया होना चाहिए? क्या उलझन में रहेंगे? मैं ठीक से समझ नहीं पा रहा हूं, परमेश्वर की संप्रभुता मेरी समझ में सब समझ से बहुत बड़ी है कि मुझे समझ ही नहीं आ रहा कि मैं ऐसा क्या करूं तो क्या करूं। क्या मुझे चिड़चिड़ाहट होगी, गुस्सा आएगा और मैं ऐसे परमेश्वर पर भरोसा करने से इंकार कर दूंगा? नहीं करता परमेश्वर पर भरोसा मैं, जो साफ साफ मुझे सब कुछ नहीं बताता जैसा कि मैं चाहता हूं। एक प्रतिक्रिया यह भी हो सकती है कि अभी तक हमने जो भी पढ़ा रोमियो में, उसको कुछ को स्वीकार करें और जो समझ में नहीं आता उसको छोड़ दें, जाने दें, उसको नजरअंदाज कर दें। पौलुस कहता है इनमें से कोई भी प्रतिक्रिया नहीं होनी चाहिए। जाहिर तौर से वह कहता है कि जब हम परमेश्वर की संप्रभुता को देखते हैं तो हमें उसके वैभव और उसकी महानता का एहसास होना चाहिए। चलिए मैं आपको रोमियो 11:33 से 36 आखिरी आयातों को पढ़कर सुनाता हूं।
कितना अगाध है परमेश्वर का वैभव, बुद्धि और ज्ञान। कितने दुर्बोध है उसके निर्णय, कितने रहस्यमयी है उसके मार्ग। जैसा धर्म ग्रंथ में कहा गया, प्रभु का मन कौन जान सका, उसका परामर्शदाता कौन हुआ? किसने पर, परमेश्वर को कभी कुछ दिया है जो वह बदले में कुछ पाने का दावा कर सके? सब कुछ परमेश्वर से, परमेश्वर के द्वारा तथा परमेश्वर के लिए है। उसी की युगों युगों तक महिमा हो। आमीन। संभवतः अहंकार के विरुद्ध सबसे बड़ी सुरक्षा परमेश्वर की परम महानता को याद रखना है। मान लीजिए एक पौधा है, एक पौधा है और उसके पास में थोड़ा सा एक और, एक और पौधा है, थोड़ा बड़ा पौधा उसका, वही पौधा थोड़ा सा बड़ा। तो ये बड़ा वाला पौधा सोच सकता है, वाओ मैं कुछ हूं, इससे बड़ा हूं। पर अगर यही पौधा एक विशाल बरगद के पेड़ के पास में हो तो? यह आयातें हमें परमेश्वर के अविश्वसनीय, अटूट और बेहिसाब वैभव के बारे में छह बातें बताती हैं। यह बात कर रही है परमेश्वर की बुद्धि के बारे में, परमेश्वर के ज्ञान के बारे में, उसके निर्णय के बारे में, उसके मार्ग के बारे में, परमेश्वर के मन के बारे में और परमेश्वर के दान के बारे में। वापस से उसकी बुद्धि, ज्ञान, निर्णय, मार्ग, मन और दान। और आज हम इन छह चीजों पर व्यक्तिगत रूप से ध्यान केंद्रित करने वाले हैं। परमेश्वर की संप्रभुता के प्रति हमारी प्रतिक्रिया में उसकी महानता, उसके वैभव की क्या प्रशंसा की जानी चाहिए। इसलिए जैसे आप उसके वैभव के लिए उसकी स्तुति करते हो, वैसे ही उसकी बुद्धि के लिए भी उसकी स्तुति करो। आप अभी प्रार्थना में उससे यह कह सकते हो, हे परमेश्वर, तू मुझसे बेहतर समझता है और मैं तेरी बुद्धिमत्ता के लिए तेरी प्रशंसा करता हूं, जो मेरी तुलना में बहुत अधिक है। परमेश्वर की उसके ज्ञान के लिए स्तुति कीजिए। परमेश्वर की बुद्धि जीवन के सिद्धांतों के बारे में उसकी अतुलनीय समझ है। कैसे वह जीवन जीना है जिसके लिए उसने हमें रचा है। ज्ञान की बात करें तो वह यह है कि वह सब कुछ जानता है। तो उससे कहिए, हे परमेश्वर, तू तो वे सारी बातें जानता है जो मैं नहीं जानता। ऐसी चीजें जो मैं कभी जान भी नहीं पाऊंगा, चाहे मैं 24 घंटे डिस्कवरी चैनल देखता रहूं, मैं वह कभी नहीं जान पाऊंगा जो तू जानता है। तेरे ज्ञान के लिए धन्यवाद, जिस पर मैं भरोसा कर सकता हूं। ये आयातें हमें परमेश्वर के निर्णय के प्रति आभारी होने की भी याद दिलाते हैं। उसके निर्णय अप-, अप्राय हैं। परमेश्वर, मैं हमेशा आपके निर्णयों को नहीं समझता, लेकिन मुझे विश्वास है, मुझे भरोसा है कि तेरे निर्णय हमेशा निष्पक्ष होते हैं, फेयर होते हैं। मेरे नहीं होते, क्योंकि मैं सब कुछ नहीं देखता। कभी-कभी मैं अपने निष्पक्ष होने की कोशिश कर सकता हूं, करता हूं, पर तब भी मैं नहीं होता, क्योंकि मैं सारी स्थिति को नहीं समझता, सब कुछ को मैं नहीं जानता जैसा कि तू जानता है। लेकिन प्रभु, तेरे निर्णय हमेशा निष्पक्ष और सही होते हैं। कभी-कभी वे मेरे लिए अप्रिय होते हैं, मैं उन्हें नहीं समझता, लेकिन मैं उन पर भरोसा कर सकता हूं।
चौथी बात, परमेश्वर का अपना एक मार्ग है, अपना रास्ता है। पौलुस याद दिलाता है कि परमेश्वर के मार्ग हमारे लिए रहस्यमयी हो सकते हैं, रहस्यमयी हो सकते हैं, हमारी समझ के परे हो सकते हैं, पर आप परमेश्वर से कह सकते हैं, परमेश्वर तेरी योजना पर मैं भरोसा करने के लिए मुझे उसे समझने की जरूरत नहीं है। मैं आभारी हूं, मैं आभारी हूं कि तेरे पास मानव इतिहास के लिए एक योजना है जो मेरी समझ से कहीं अधिक महान है। तेरी योजना है, तूने किसी को छोड़ नहीं दिया, तेरी एक योजना है। कितना बुरा होता, कितना दुखद होता अगर ये योजना, मानव इतिहास की जो तेरी योजना है, हमें पूरी तरह समझ आ जाती। क्योंकि अगर हम उसे समझ पाते तो वह योजना बहुत ही दयनीय और बहुत ही छोटी होती, बहुत छोटी होती। परमेश्वर की योजना इतनी महान है, तभी तो हमारे समझ के परे है। वो हमारे समझ के परे हो सकती है, पर हम जानते हैं कि वो हमेशा सही है। पौलुस कहता है, प्रभु के मन को कौन जान सका है, उसका परामर्शदाता कौन है। पांचवी चीज, हे परमेश्वर तेरी सोच मेरी सोच से कहीं ऊपर है, तेरा मार्ग मेरे मार्ग से बहुत बेहतर है। परमेश्वर के मन के बारे में सोचिए, जहां हमारी सोच खत्म होती है वहां उसकी शुरू होती है। और फिर पौलुस कहता है, कितने परमेश्वर को, किसने परमेश्वर को कभी कुछ दिया है जो वह बदले में कुछ पाने का दावा कर सके। हम कुछ भी पाने का दावा नहीं कर सकते उससे, क्योंकि हमने उसे कभी कुछ दिया नहीं है। परंतु जो कुछ भी हमारे पास है उसका दिया हुआ है, जीवन से शुरू करके सब कुछ। कभी-कभी कुछ इस तरह प्रार्थना करना अच्छा होता है, परमेश्वर मुझे क्षमा कर, क्षमा कर मुझे उस समय के लिए जब मुझे लगा कि मैंने तुझे कुछ दिया है। मुझे कभी-कभी लगता है कि मैं अपना विश्वास तेरे को देता हूं, तेरा अपना भरोसा तेरे को देता हूं, पर सच्चाई तो यह है कि यह विश्वास भी तेरा ही दान है, तेरा उपहार है। मैं तेरा ऋणी हूं, तू मेरा नहीं। जो कुछ भी तूने दिया है उसके लिए धन्यवाद। तूने मुझे इतना कुछ दिया है और उसके बाद और भी देता है, इसके लिए धन्यवाद, मैं आभारी हूं। और फिर पौलुस कहता है, सब कुछ परमेश्वर से, परमेश्वर के द्वारा तथा परमेश्वर के लिए है। आप अपना शेष जीवन केवल इस एक वाक्य का अध्ययन करते हुए बिता सकते हैं। परमेश्वर से ही सब कुछ है, यह सब उसी से उत्पन्न होता है, वह हर चीज का स्रोत है। परमेश्वर के माध्यम से सब कुछ है। न केवल उसने सब कुछ बनाया, बल्कि वह हमें व्यक्तिगत रूप से उसे देता भी है, और फिर सभी चीजें उसी के लिए हैं। इतिहास की एक दिशा होती है, इतिहास कहीं जा रहा है, इतिहास का एक अंत है। यह विचार कि जीवन एक प्रकार का चक्र है और हम सब उस चक्र में घूम रहे हैं, हम नहीं जानते कहां जा रहे हैं, हम वास्तव में बार-बार उसी स्थान पर वापस लौट कर आते हैं। यह बाइबल सम्मत नहीं है। इतिहास के बारे में बाइबल का विचार यह है कि इसकी एक निश्चित दिशा और मंजिल है। क्या है वह मंजिल?
वो मंजिल है उसकी महिमा। युगों युगों तक उसकी महिमा हो। इस अध्याय का अंतिम वाक्यांश यही है। आमीन। ऐसा ही होगा। उसकी महिमा हमेशा के लिए बनी रहे। मानव इतिहास की मंजिल परमेश्वर की महिमा है। परमेश्वर का उद्देश्य है उसकी महिमा। परमेश्वर से ही सब कुछ उत्पन्न होता है। वह सभी चीजों का पालन करता है, संरक्षक है, सारी चीजें उसी पर निर्भर हैं। आप परमेश्वर से वाद विवाद कर सकते हैं करना चाहें तो, पर यह याद रखिए कि यह वाद विवाद करने की ताकत भी परमेश्वर ने ही आपको दी है। जब मैं यह पढ़ता हूं कि परमेश्वर कैसे हृदय को बदलता है और हमें मुक्ति केवल अपने प्रयासों के द्वारा संभव ही नहीं है, तो मुझे यह नम्र बना देता है। यह मुझे याद दिलाता है कि परमेश्वर है जो सब कुछ करता है। हमारी नियति का फैसला भी हमारे ऊपर नहीं, उस पर निर्भर करता है। जब मैं उन सारी आत्मिक सच्चाइयों को जानता हूं जो दूसरे नहीं जानते, तो मुझे कई बार घमंड होता है। मैं उन पर दोष लगाने लगता हूं। हालांकि मैं जानता हूं कि ऐसा करना गलत है, फिर भी यह सोचकर कि मैं उद्धार पाया हूं और दूसरे नहीं, मुझमें अहंकार आ जाता है। फिर मुझे परमेश्वर के अनुग्रह और कृपा के बारे में वो आयातें याद आती हैं, कैसे वह पेड़ पर शाखाएं लगा सकते हैं या उसे काट सकते हैं। तो अपने विश्वास का भी श्रेय मैं खुद पर नहीं ले सकता। यह सब परमेश्वर की भलाई है। और जब हम विश्वासी लोग अविश्वासी या भिन्न विचार वाले लोगों के साथ व्यवहार करते हैं, जैसा व्यवहार करते हैं, उस समय हमें इसको याद रखने की आवश्यकता है। हमें आलोचनात्मक होने से बचना होगा और इसके बजाय परमेश्वर की कृपा पर, उसके अनुग्रह पर निर्भर रहना होगा। रोमियो का यह अध्याय, अध्याय 11, एक शक्तिशाली अनुस्मारक है कि परमेश्वर नियंत्रण में है, अपनी अनुग्रह से वह काम कर रहा है और इतिहास अंततः ईश्वर की महिमा की ओर लेकर जा रहा है। कुछ क्षण पिता परमेश्वर से बात करें। पिता परमेश्वर, धन्यवाद देता हूं कि तू नियंत्रण में है। क्योंकि तू नियंत्रण में है, इसलिए मुझे सोचने की जरूरत नहीं है। मैं तेरे पर विश्वास कर सकता हूं, तेरे पर भरोसा कर सकता हूं। मैं तेरी स्तुति करता हूं कि तू अपनी बुद्धि और ज्ञान से देशों का संचालन करता है। मैं तेरा धन्यवाद करता हूं कि तेरी योजना है मेरे परिवार के लिए, तेरी योजना है मेरे लिए। मेरे जीवन की हर एक घटना पर तेरा नियंत्रण है। और धन्यवाद परमेश्वर, मैं इस इतिहास की मंजिल को जानता हूं, उसकी मंजिल है तेरी महिमा। और क्योंकि मैं यह जानता हूं, मैं अपना आज का जीवन तेरी महिमा के लिए, तेरे सम्मान के लिए जीना चाहता हूं, पर इसके लिए मुझे तेरे सामर्थ्य की जरूरत है। और आज के लिए मैं तेरी सामर्थ्य मांगता हूं, केवल आज के लिए, एक दिन में, एक बार में एक दिन की सामर्थ्य, रोज, हर रोज। यीशु तेरे नाम से प्रार्थना करता हूं, आमीन। अगले सप्ताह हम एक साथ मिलकर रोमियो 12 को देखेंगे। मैं जानता हूं आप लोग में से कुछ लोग शायद इस अध्याय को का इंतजार कर रहे हैं। तो मिलते हैं अगले सप्ताह रोमियो 12 के साथ। परमेश्वर की महिमा हो।